Hello student, today we will start from exercise 12.2. Add the following 3ab, 5ab, minus 7ab. तो जितनी भी माइनस वाली टर्म होंगी उनको पहले ब्रैकेट में रखेंगे आप। तो three A B plus five A B bracket plus लगा के फिर इसे ब्रैकेट ब्रैकेट खोलेंगे तो बाहर प्लस का साइन होगा तो अंदर का साइन चेंज नहीं करेंगे। अंदर का साइन चेंज नहीं करा मैंने, माइनस का माइनस ही रख दिया। अब पहले प्लस प्लस वाली दोनों को ऐड कर लेंगे तो थ्री ए बी और फाइव ए बी जब ऐड जब ही होंगी जब लाइक टर्म होंगी, दोनों लाइक टर्म है, और सब्ट्रैक्ट भी जब ही होती है, ठीक है ना, जब लाइक टर्म होती है। तो इन दोनों को ऐड करोगे तो एट ए बी हो गया, माइनस सेवन ए बी आ रहा था। ये भी ये भी लाइक टर्म होगी क्योंकि दोनों में ए बी ए बी है। अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो वन ए बी बचेगा, तो वन लिखा नहीं जाता कभी भी वेरिएबल्स के सामने, ठीक है। तो ओनली ए बी आ गया इसका solution. Now I am going to explain question number B of question number first. ये आपके पास वेरिएबल्स हैं तो आपको इनको प्लस लगा के लिखना है, जितनी भी माइनस में होंगी वो ब्रैकेट में आ जाएंगी। तो ये ऐसे आ गया और ये प्लस लगाया, ये माइनस में थी इसलिए ब्रैकेट में रख दिया, इसे बिना माइनस के रख दिया क्योंकि ये इसमें कोई साइन नहीं था, ये माइनस में तो इसे ब्रैकेट में रख दिया। अब इसको हम क्या करेंगे, ब्रैकेट खोलेंगे, पहले इसको यहाँ नोट कर लिया, इसके बाद प्लस का साइन है, प्लस माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे माइनस आएगा, और सेवन एक्स इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे प्लस माइनस का तो माइनस आ जाएगा। इन सबों का एलसीएम ले लेंगे, थ्री थ्री से थ्री कैंसिल करेंगे टू एक्स हो गया, टू एक्स थ्री से थ्री कैंसिल करेंगे वन बार वन टाइम वन का इससे मल्टीप्लाई करेंगे थ्री टू टू एक्स आ जाएगा, इससे वन टाइम कैंसिल हो जाएगा तो वन का इससे मल्टीप्लाई करेंगे फाइव एक्स हो गया। अब इसके नीचे कोई डिनोमिनेटर नहीं है तो डायरेक्ट इसका समय मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी वन एक्स हो गया। अब इसके नीचे भी डिनोमिनेटर नहीं है तो इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे ये हो गया। अब प्लस की ये हो गई, प्लस की ये हो गई, इन दोनों को पहले ऐड कर लेंगे ट्वेंटी थ्री एक्स हो गया। माइनस माइनस की आपस में ऐड हो जाएंगी तो ये माइनस माइनस की ऐड होंगी तो माइनस के इलेवन एक्स हो गया। अब ये दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ट्वेल्व एक्स अपॉन थ्री हो गया, थ्री से कैंसिल करेंगे four x. This is the solution of this question. Okay, now I am going to explain question number C of question number first. P Q R minus three P Q R four P Q R. तो अब इसमें प्लस वाली ये है तो डायरेक्ट नोट कर देंगे, प्लस का साइन लगा के इसे ब्रैकेट में रखेंगे, उसके आगे माइनस का साइन है और इसको भी प्लस लगा के इस ब्रैकेट को खोलेंगे प्लस माइनस का तो माइनस आ जाएगा। अब ये दोनों पॉजिटिव हो गई, इन दोनों को पास में रख लेंगे। ये प्लस जिसके आगे कोई साइन नहीं होता उसका प्लस साइन सपोज कर लिया था, इन दोनों को यहाँ रख दिया, माइनस लगा के ये थ्री रख दिया, इन दोनों को ऐड करेंगे तो फाइव हो जाएगा और ये यहाँ आ गया। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपके पास टू पी क्यू आर बचेगा। Now the explanation of question number E, minus वो sorry five A minus seven B पूरा मिला के एक टर्म बन रही है, ठीक है ना। अब three B minus four A plus two, यहाँ पर एक सेकंड वाली एक्सप्रेशन पॉलिनोमियल खत्म हो गई और टू ए माइनस बी इस थर्ड वाली हो गई। अब इनको five A minus seven B second वाली प्लस लगाएंगे यहाँ पर, अब प्लस लगा के सेकंड वाली पूरी नोट कर ली, थर्ड वाली प्लस लगा के फिर थर्ड वाली। अब ए वाली टर्म देखनी है आपको, ए वाली एक जे है, एक वाली ए, ए वाली जे, ए वाली जे है, तो इन सबों को ए वालियों को पास में रख लेंगे। अब बी वाली देखेंगे, माइनस बी वाली एक माइनस सेवन है, और बी वाली प्लस थ्री बी है, और बी वाली एक जे है, और कांस्टेंट टर्म जे है क्योंकि इसमें कोई भी वेरिएबल नहीं लगा तो उसे लास्ट में लिख देंगे। अब इन दोनों को हम क्या करेंगे, इन दोनों को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा ए और प्लस टू ए। अब इन दोनों को हम क्या करेंगे, माइनस, और इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो माइनस फोर बी हो जाएगा और माइनस का बी आ गया। अब इन दोनों को हम ऐड कर देंगे क्योंकि माइनस माइनस है तो ऐड हो जाएंगे, तो माइनस फाइव बी हो जाएगा, फोर ए बी और वन बी, इसके आगे कुछ नहीं है तो वन बी मानेंगे, दोनों सब ऐड करेंगे तो फाइव बी हो जाएगा। और ये, ये आ गया, इन दोनों को ऐड करके टू ए और वन ए, इसके आगे वन लिखा है, कुछ नहीं लिखा सपोज होता तो वन सपोज कर लेते हैं, तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो थ्री हो गया। This is the solution of this question. Question number first का D F do yourself. Student, I am going to start question number second. Add the following algebraic expression. First question four A plus six B और टू ए प्लस थ्री बी, इन दोनों को प्लस का साइन लगा के ऐड करना है, तो ए वाली ए वाली टर्म के पास आ जाएगी, बी वाली बी वाली टर्म के पास आ जाएगी। आप इन दोनों को ऐड करेंगे सेवन ए, इन दोनों को ऐड करेंगे तो सिक्स बी आ जाएगा। Okay students, now I am going to explain question number B of question number second. Nine x cube minus seven x square, comma लगा के दूसरा है पॉलिनोमियल्स, फिर कॉमा लगा के थर्ड पॉलिनोमियल्स, इन दोनों को इसको यूँ का यूँ तो उतार दिया, यहाँ प्लस, फिर इसको यहाँ नोट कर दिया, इसकी जगह प्लस लगा दिया, इसको ब्रैकेट में रखना पड़ेगा क्योंकि इसका स्टार्टिंग माइनस में हो रही है। अब इसको आप नोट करते हुए लाएंगे, इसको ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो अंदर के साइन चेंज नहीं होंगे, दोनों माइनस है तो माइनस ही रहेंगे क्योंकि बाहर प्लस का साइन है। ओके, अब आपके पास nine x cube minus seven x square five x square nine x cube, ये माइनस टू एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स क्यूब। अब एक्स क्यूब वाली आप पास पास में ले लेंगे, एक ये है, एक ये और एक ये, तीनों को नोट कर लेंगे। स्क्वायर वाली अब तीनों आपस में यहाँ पास में आ जाएंगी, ठीक है ना। एक्स क्यूब ये दोनों क्यूब वाली ऐड हो जाएंगी, इलेवन ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व में से वन माइनस करेंगे तो इलेवन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एक्स क्यूब हो जाएगा। अब ये एक्स स्क्वायर वाली ये एक ये है, तो आप इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो पहले माइनस का एक्स क्यूब एक्स स्क्वायर आएगा, माइनस टू हो गया, माइनस माइनस के दोनों ऐड कर देंगे तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा। This is the solution of question number B. Now I am going to explain question number F of question number second. First expression यहाँ पर ओवर होती है, जहाँ पर यहाँ कोमा लग जाता है। सेकंड यहाँ से स्टार्ट होंगे, यहाँ कर देंगे। थर्ड यहाँ से स्टार्ट होंगे, यहाँ कर देंगे। फोर्थ यहाँ से स्टार्ट होंगे, ये बाई मिस्टेक बुक में कोमा आ गया तो यहाँ कोमा नहीं लगेगा। अब इन सभी एक्सप्रेस को यहाँ नोट करते हुए लाएंगे, जो माइनस से स्टार्ट हो रही हैं उसे ब्रैकेट में, ये भी माइनस से स्टार्ट हो रही है इसलिए भी इसे भी ब्रैकेट में, और ये आपके पास बिना माइनस से स्टार्ट हो रही है तो बिना ब्रैकेट के प्लस लगा के लिख दिया, और ये भी माइनस से स्टार्ट नहीं हो रही है इसलिए डायरेक्टली इसको प्लस लगा के लिख दिया। अब इसमें एक्स की पावर फोर वाली कितनी टर्म है, एक जे है, एक जे है, एक जे है और एक जे है, इन सबों को पास में नोट कर लेंगे, कर लेंगे। फिर क्यू वाली एक जे, एक जे और एक जे, तीन आपके पास क्यू वाली आपके पास आ गई। पर स्क्वायर वाली ढूंढेंगे इसमें से, स्क्वायर वाली इसमें कोई है क्या नहीं है, तो देखते हैं इसमें स्क्वायर वाली है क्या नहीं है। तो इसमें स्क्वायर वाली ओनली एक है। अब एक्स वाली एक देखेंगे, एक्स, एक्स वाली एक ये है और एक एक्स वाली और ये है, और, और कोई नहीं है। अब कांस्टेंट टर्म देखेंगे, इसमें कांस्टेंट टर्म जे है और एक जे है। तो आपने देखा कि हमने लाइक टर्म पास पास में रख लिया, तो लाइक टर्म इन दोनों को पास में रखेंगे, तीनों को ऐड करेंगे, थर्टीन एक्स की पावर फोर हो जाएगा। ये दोनों आपस में जो क्या होगा कि ये दोनों आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी। तो नेक्स्ट स्टेप में इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। पहले हम इन दोनों को आ, ये इन तीनों को ऐड करने के बाद इसको यहाँ माइनस में ले आएंगे और एक्स क्यूब क्यूब वाली ये आप दोनों को यहाँ पर क्यूब वाला ये आ गया, इन दोनों को ऐड करके यहाँ रख दिया, ठीक है। अब स्क्वायर वाली अकेली थी यहाँ छोड़ देंगे, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके सिक्स एक्स हो जाएगा, एक्स एक्स वाली को इन दोनों को ऐड करेंगे सिक्स आ जाएगा, फिर माइनस का सिक्स यहाँ नोट कर देंगे। अब पावर फोर वाली इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टेन बचेगा, क्यू वाली इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस फोर एक्स क्यू बचेगा। ये अकेला चल ही रहा था, ये दोनों ये यहाँ पे आ गया, इन दोनों को प्लस माइनस से कैंसिल हो जाएगा। You will get only this. Okay, this is the solution of question number second. Now I am going to explain question number third. Subtract three by square subtract from eight by cube square. अब फ्रॉम लग जाता तो इस नंबर को आगे उसको पीछे रखते हैं, तो इसको आगे रख लिया हमने, इसको पीछे रख लिया, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा। सिमिलरली आप लोगों को इसको आगे रखना है और इसको पीछे रखना है, और रखेंगे भी तो ब्रैकेट में रखेंगे क्योंकि इसमें दो या दो से ज़्यादा टर्म होंगी। एक टर्म थी इसमें तो हमने बिना ब्रैकेट के रख दिया था, इसमें दो से ज़्यादा टर्म होंगी तो आपको ब्रैकेट में रखना पड़ेगा। अब माइनस का साइन है तो अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस से ये प्लस हो जाएगा, ये भी माइनस से प्लस हो जाएगा। अब एक्स स्क्वायर वाली पहले रखेंगे, फिर एक्स वाली रखेंगे, इन दोनों को सब लाइक टर्म में इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस का फाइव आएगा। ओके, सिमिलरली आपको थर्ड वाली ये एफ वाली एफ है तो इसको आपको आगे रखना है, और इसमें मैंने कहा था जिसमें दो या दो से ज़्यादा टर्म होंगी तो इसे ब्रैकेट में रखेंगे। अब इनको ब्रैकेट में रखने के बाद इसके ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो बाहर माइनस का साइन है तो अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे। इसके सामने प्लस है तो माइनस, माइनस प्लस है तो यहाँ माइनस, यहाँ माइनस है तो प्लस हो गया। एम स्क्वायर वाली अब आपको देखनी है तो एम स्क्वायर वाली है दोनों पास पास में ये यहाँ रख लेंगे। एन स्क्वायर वाली अब देखेंगे एक ये है और एक ये है तो दोनों ये पास पास में आ गई। एम एन वाली ये दोनों हैं तो लाइक टर्म पास पास में रख लेंगे। अब इन दोनों को बीच में साइन माइनस का लगा, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे फाइव एम स्क्वायर हो जाएगा। इन दोनों के सामने माइनस का साइन है तो माइनस माइनस ऐड हो जाती हैं तो minus twenty five n square. Minus क्यों लगाया, ग्रेटर नंबर का साइन लगता है, इन दोनों में से ग्रेटर नंबर सिक्सटीन है तो सिक्सटीन का साइन आ जाएगा। अब दोनों ही पॉजिटिव है यानी प्लस की हैं तो दोनों ऐड हो जाएंगे, प्लस का साइन आ जाएगा। इन दोनों को ऐड करोगे थर्टी फोर एम एन हो जाएगा। Okay, now I am going to explain question number four. Simplify twenty two x square minus seventeen x plus three और ब्रैकेट लगा के ये दिया हुआ है तो ब्रैकेट खोलेंगे तो अंदर के साइन चेंज होंगे, बाहर माइनस का साइन है।
माइनस हो गया, प्लस की जगह माइनस हो गया, माइनस की जगह प्लस हो गया, प्लस की जगह माइनस हो गया। अब एक्स स्क्वायर वाली आप ये देखेंगे कि दोनों ये हैं तो दोनों को पास में रख लेंगे। एक्स वाली दोनों हैं तो पास में ये रख लेंगे, कांस्टेंट टर्म ये है तो पास में रख लेंगे। इन दोनों को आपको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करेंगे, टेन एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे क्योंकि डिफरेंट साइन है तो सब्ट्रैक्ट करके टेन एक्स आ जाएगा। बड़े नंबर का साइन आ गया, बड़ा नंबर इन दोनों में कौन सा है, ट्वेंटी सेवन, तो साइन क्या है इसका, प्लस प्लस का साइन रख दिया। अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा आपके पास, टेन, और वो भी ग्रेटर नंबर का साइन लगा देंगे। इन दोनों में ग्रेटर नंबर थर्टीन है, थर्टीन का साइन जो है माइनस है तो माइनस रख देंगे। इस सब में टेन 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 है तो टेन को, को कॉमन ले लेंगे। टेन का जब इसमें डिवाइड लगाएंगे तो यहाँ केवल एक्स स्क्वायर बचा रह जाएगा। इसमें प्लस का साइन लगा दिया, यहाँ टेन का डिवाइड लगाएंगे केवल एक्स रह जाएगा, इसमें टेन का डिवाइड लगाएंगे तो वन रह जाएगा। This is the solution of this question. Similarly आपको इस ये भी ऐसे करना है। आप इसमें ब्रैकेट में ओपन करेंगे तो प्लस का साइन है यहाँ तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा। इन सबों को क्या करना है, लाइक टर्म को पास पास में रखना है। एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर पास में, वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर दोनों पास में, एक्स वाई एक्स वाई दोनों पास में, x two x square minus five y square दोनों सब्ट्रैक्ट करेंगे, ग्रेटर नंबर का साइन लगाएंगे। ग्रेटर नंबर फाइव है, फाइव का साइन माइनस है तो माइनस यहाँ पुट कर देंगे। इन दोनों सब्ट्रैक्ट करके थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ये प्लस माइनस की इक्वल नंबर होते हैं तो वो कैंसिल कर दिए जाते हैं, तो मैंने कैंसिल कर दिया। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे क्योंकि डिफरेंट साइन है, डिफरेंट साइन जब भी होंगे तो सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। और ग्रेटर नंबर का साइन लगाएंगे, ग्रेटर नंबर फोर है तो फोर का साइन माइनस है तो माइनस रख दिया। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके टू एक्स वाई हो गया। This is the solution of this question. Now I am going to explain question number F of question number four. आपके पास ये एक्सप्रेशन दे रखी हैं, ये भी ब्रैकेट में है और ये भी ब्रैकेट में है। इसके बाहर माइनस का साइन है, इसके बाहर प्लस का साइन है। इसके साइन चेंज नहीं होंगे क्योंकि पॉजिटिव साइन है। इसके बाहर माइनस का साइन है, माइनस का मल्टीप्लाई करते रहेंगे तो अंदर के साइन चेंज होते जाएंगे। तो माइनस से ये प्लस हो गया, माइनस से ये भी प्लस हो गया, ये प्लस से माइनस हो गया। अब आपके पास एक्स स्क्वायर वाली ये है, एक एक्स स्क्वायर वाली ये है और एक एक्स स्क्वायर वाली ये है, तो ये दोनों लाइक टर्म होगी पास पास में। वाई स्क्वायर वाली एक जे है, एक जे है, तो ये दोनों वाई वाई स्क्वायर वाली एक ब्रैकेट में आपने क्लोज कर ली। एक्स वाई ये है, एक्स वाई ये है, तो इन दोनों को यहाँ नोट कर लिया, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो आपके पास कितना आएगा, थ्री, तो थ्री आ गया, तो थ्री इसके नीचे डिनोमिनेटर नहीं है तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री एक्स स्क्वायर। इससे वन टाइम कैंसिल हो जाएगा, थ्री से थ्री, तो वन का इससे मल्टीप्लाई करेंगे फोर एक्स स्क्वायर। सिमिलरली आपको इसमें भी वही करना है। अब इसमें से माइनस कॉमन ले लेंगे, माइनस कॉमन लेंगे तो इन दोनों के साइन अंदर वाले चेंज हो जाएंगे, माइनस से ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस से ये भी प्लस हो गया। इन दोनों का एलसीएम लेंगे ट्वेंटी, ट्वेंटी को इसमें फाइव से डिवाइड करेंगे, फोर टाइम जाएगा, फोर का इससे मल्टीप्लाई करेंगे एट एक्स वाई हो जाएगा, फोर से डिवाइड करेंगे तो फाइव टाइम्स फाइव का इससे मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी एक्स वाई हो गया। अब इन दोनों को ऐड करके आप यहाँ लिख देंगे forty eight x y upon twenty और माइनस का साइन। इन दोनों को ऐड करके nine x nine y square upon five और इन दोनों को ऐड करके सेवन एक्स स्क्वायर वाई। अब आपको फोर्टी एट किससे कैंसिल हो रहा है, फोर्टी एट जो कैंसिल हो रहा है फोर से, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर फाइव जा ट्वेंटी। आप इसको यूँ ही नोट कर देंगे, यहाँ पे ये आ गया। अब ये twelve upon five x y आ जाएगा। This is the solution of this question. Okay.
What should be added to get two, इसमें five A square plus two A B to get three A square four A B, यानी कि हम इसमें कितना ऐड कर दें कि इतना आ जाए, तो हमें मालूम ही नहीं कितना ऐड करना है वो, तो हम उस नंबर उसको एक्सप्रेशन को एक्स सपोज कर लेंगे। एक्स सपोज कर लो, ए सपोज कर लो, एम सपोज कर लो, लेकिन वो सपोज नहीं करेंगे जो इसमें पॉलिनोमियल जिसमें दे रखी वेरिएबल्स। तो हमने एक्स सपोज कर लिया, इसमें हमने एक्स ऐड करा तो हमारे पास ये आना चाहिए, तो हमें इक्वल रख दिया, उसको ट्रांसफ़र करके उधर ले जाना है। ये प्लस का है तो जाकर माइनस का हो जाएगा, ये भी पॉजिटिव है, ट्रांसफ़र करके ले जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा। जब ट्रांसफरिंग करते हैं तो प्लस माइनस में चेंज हो जाता है, माइनस प्लस में चेंज हो जाता है, इंटू डिवाइड में और डिवाइड इंटू में, ठीक है ना। अब आप इसने बाद ए स्क्वायर वाली दोनों लाइक टर्म पास पास में रखनी, ए बी वाली दोनों लाइक टर्म आपस में रखनी पास, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे क्योंकि डिफरेंट साइन है, इसका पॉजिटिव साइन है प्लस का साइन, इसका माइनस का, इसके सामने कोई साइन नहीं होता तो प्लस का साइन सपोज कर लेते हैं। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ग्रेटर नंबर का साइन लगाएंगे, ग्रेटर नंबर फाइव है तो माइनस का साइन आ गया इसका। इन दोनों सब्ट्रैक्ट कर टू ए स्क्वायर हो गया, दोनों माइनस माइनस की है, माइनस माइनस की ऐड हो जाती हैं। इन दोनों को आप ऐड करेंगे तो ग्रेटर नंबर का साइन फिर भी आएगा, चाहे ऐड कर रहे हो चाहे आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो। इन दोनों को ऐड करेंगे तो सिक्स ए बी हो जाएगा, ग्रेटर नंबर फोर था तो फोर का साइन आ जाएगा। Okay, now I am going to explain question number six. Find the excess of seven x by Z square plus six C D plus three C over इससे three two x by Z square plus three C D plus C, यानी इससे कितना ओवर है। तो आपको इसमें क्या करना है कि ओवर करने के लिए इसमें से आपको क्या करना है, इसमें से इसको माइनस कर देंगे, अपने मालूम पड़ जाएगा ये कितना ओवर है। अब इसको माइनस करने के इसको आगे रख लेंगे, इसको पीछे रख लेंगे ब्रैकेट में, क्योंकि इसमें एक से ज़्यादा टर्म है। अब इसको ब्रैकेट को खोलेंगे तो माइनस करके तो अंदर के साइन चेंज होते चले जाएंगे, प्लस से माइनस, माइनस से प्लस होता चला जाएगा। अभी ये एक्स वाई जेड स्क्वायर ये है, एक्स वाई जेड स्क्वायर ये दोनों पास पास में आ जाएंगे, सी डी ये और सी डी ये तो दोनों ये पास पास में आगे, थ्री सी और सी वाले ये दोनों पास में, इन दोनों सब्ट्रैक्ट करोगे five x Y Z square हो जाएगा, इन दोनों सब्ट्रैक्ट करोगे थ्री सी डी हो जाएगा, इन दोनों सब्ट्रैक्ट करोगे टू सी, टू सी हो जाएगा। This is the solution of question number six. Okay students, now I am going to explain question number seven. Perimeter of a triangle is eight plus thirteen A plus seven A and two its sides are, पहली साइड ट्रायंगल की ये है और दूसरी साइड ये है। Find the third side. तो आप पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल का फार्मूला पुट करेंगे, perimeter of triangle is equal to first side plus second side plus third side. तीनों साइड का सम करके जो आता है वो पेरीमीटर कहलाता है। तो पेरीमीटर की जगह मैंने पेरीमीटर पुट कर दिया क्योंकि ये पेरीमीटर दिया था। फर्स्ट साइड भी दे रखी थी, यहाँ पर नोट कर दी मैंने। सेकंड साइड की जगह सेकंड साइड, थर्ड साइड मुझे मालूम नहीं थी तो ये हमने यहाँ छोड़ दिया। अब करना क्या है कि इन सबों को हम ऐड कर लेंगे तो टू ए और थ्री ए तो फाइव ए स्क्वायर हो जाएगा, ये दोनों क्या हो जाएंगे, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे तो माइनस का ए हो जाएगा, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन हो जाएगा। अब इन सबों को ट्रांसफर करके उधर ले जाना तो थर्ड साइड इधर रह जाएगी। अब इधर थर्ड साइड कैसे रह जाएगी, इसको ले जाएंगे तो ये प्लस का, ये प्लस का है तो उधर जाके ये माइनस का हो जाएगा इक्वल टू के इधर, और ये माइनस का है तो इधर आके प्लस का होगा, ये माइनस प्लस का है तो ये माइनस का हो गया। अब ए कांस्टेंट टर्म ये है, कांस्टेंट टर्म ये है तो पास पास में रख रही हैं, ए वाली ए वाली दोनों ये पास पास में आ गई, ए स्क्वायर ए स्क्वायर वाली ये दोनों आ गई, तो इन दोनों सब्ट्रैक्ट करोगे सेवन हो जाएगा, इन दोनों को ऐड करोगे फोर्टीन हो जाएगा, इन दोनों को ऐड सब्ट्रैक्ट करोगे टू ए स्क्वायर आएगा। This is the third side of the triangle. Okay, this is very important question students for you. या ए की वैल्यू ये दे रखी है, बी की वैल्यू ये दे रखी है, सी की वैल्यू ये दे रखी है। अब आपको A plus B plus C की वैल्यू निकालनी है, तो ए की जगह ए की वैल्यू पुट कर दी है, प्लस का साइन लगा दिया, यहाँ प्लस का साइन था। अब बी की जगह बी की वैल्यू पुट कर दिया, प्लस का साइन लगा के सी की जगह सी का वैल्यू पुट कर दिया, ये सी का वैल्यू है। अब इनके ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो बाहर प्लस का साइन है तो अंदर के साइन चेंज नहीं होंगे, इसके भी बाहर प्लस का साइन है तो अंदर के साइन इसके भी चेंज नहीं होंगे, इसको नोट कर देंगे। इसके बाहर, बाहर भी प्लस का साइन है, अंदर के साइन चेंज नहीं करेंगे। अब एक्स क्यूब वाली एक जे है, एक जे है और एक जे है, तीनों को पास में रख लिया, लाइक टर्म पास पास में रखते हुए लाएंगे। अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट, इन दोनों को ऐड करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा, माइनस एक्स क्यूब और ये प्लस एक्स क्यूब, ठीक है ना। अब इन दोनों को क्या करना है, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, माइनस का फाइव एक्स स्क्वायर और फाइव एक्स स्क्वायर ये रहा। अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री एक्स और ये माइनस का थ्री एक्स, इन दोनों को ऐड करेंगे इलेवन है, इलेवन और इसका माइनस इलेवन, और ये प्लस माइनस की इक्वल है कैंसिल हो गई, ये प्लस माइनस की इक्वल है तो कैंसिल हो गई, ये प्लस माइनस की इक्वल है तो कैंसिल हो गई, ये भी अब कुछ नहीं बचा हमारे पास तो जीरो आ गया। This is the solution of this question. Okay, now I am going to explain question number B of question number जो सेवन है, उस सेवन नंबर क्वेश्चन का, सॉरी एट नंबर क्वेश्चन का, A minus B plus C. तो यहाँ ए की वैल्यू पुट करेंगे, माइनस का साइन लगाएंगे। अब बी की वैल्यू पुट कर दिया हमने, अब प्लस का साइन लगा के सी की वैल्यू पुट कर दिया। पहले इसे अंदर कैलकुलेट करने से पहले से ब्रैकेट को खोलेंगे दोनों के को, तो ये माइनस है तो अंदर के सभी साइन चेंज होते हुए चले आएंगे। तो माइनस से ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। अब एक्स क्यूब वाली एक देखनी है आपको, एक जे है, एक जे है और एक जे है, तीनों को पास में रख लिया। अब एक्स स्क्वायर वाली जैसे लाइक टर्म एक एक पास रखते चले जाएंगे। रखने के बाद इन दोनों को ऐड करेंगे, कितना होगा फाइव, फाइव में से ये सब्ट्रैक्ट करेंगे तो four x, x square, x square, x square तीनों ही माइनस किए हैं तो ऐड हो जाएंगे। माइनस का fourteen x square, greater number का साइन लगा देंगे, ग्रेटर नंबर सेवन है। अब एक्स वाली एक जे, एक जे, एक जे, तीनों पॉजिटिव है, दोनों तीनों को प्लस करने के बाद टेन एक्स आ जाएगा। अब इन दोनों को क्या करेंगे, इन दोनों को आप ऐड करेंगे तो आपके पास सेवनटीन, सेवनटीन में से माइनस फाइव कर देंगे तो ट्वेल्व एक्स बच जाएगा। This is the solution of this question. Okay, Student, I am going to explain question number nine. If p equals to x plus two y, p की वैल्यू दे रखी है क्यू की x minus two y, find two p plus q minus q p minus two q. पहले सबसे पहले हम पी की वैल्यू ये नोट कर ली। अब टू पी की हमें ज़रूरत थी तो टू पी की हम कैसे निकालेंगे, तो टू पी रख के टू यहाँ लिख दिया और पी की वैल्यू पुट कर दी। अब इसका टू पी की वैल्यू आ गई, इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे two x plus four y. अब ऐसी क्यू की वैल्यू आपके पास ये दे रखी है, अब हमें टू क्यू की भी ज़रूरत है तो टू क्यू लिख के क्यू की टू यहाँ नोट कर दिया ये वाला, क्यू की वैल्यू पुट कर दी, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो two x minus four y हो जाएगा। अब इसको वैल्यू को आपको पुट करना है, ठीक है ना। टू पी की वैल्यू आपने क्या निकाली थी, टू टू पी की value two x plus four, तो यहाँ आपने नोट कर ली। क्यू की वैल्यू क्या थी आपके पास, एक्स माइनस क्यू की वैल्यू थी एक्स माइनस टू वाई, तो एक्स माइनस टू वाई आपने पुट कर दी, माइनस का साइन लगा दिया। अब पी की वैल्यू पुट करनी है तो पी की वैल्यू आपके पास दे रखी है एक्स प्लस टू वाई, तो x plus two y minus का साइन लगाएंगे, ठीक है ना। टू क्यू की वैल्यू रखेंगे तो ब्रैकेट में रखेंगे क्योंकि यहाँ माइनस लगा हुआ है इसलिए, तो टू क्यू की वैल्यू है टू क्यू माइनस फोर, तो ये हम नोट कर, नोट कर लिया। अब इसको हमने कैलकुलेट करेंगे एक्स और एक्स थ्री एक्स और वाई और वाई सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे तो टू वाई। अब इसको ब्रैकेट को ओपन करेंगे, पहले माइनस के साइन हैं तो अंदर से के साइन चेंज हो जाएंगे, वहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा। अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस का एक्स हो जाएगा, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो प्लस का सिक्स एक्स हो जाएगा। अब इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो इस ब्रैकेट के भी बाहर माइनस का साइन है, तो हम क्या करेंगे, अंदर के साइन चेंज कर देंगे, माइनस से ये प्लस हो जाएगा, प्लस से ये माइनस हो जाएगा। एक्स एक्स वाली दोनों ऐड होकर फोर एक्स हो जाएंगी, इन दोनों को क्या करेंगे सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो माइनस फोर वाई हो जाएंगी, ठीक है ना। अब इसमें से फोर दोनों में है तो फोर कॉमन ले लेंगे, फोर का डिवाइड इसमें लगाएंगे तो एक्स आ जाएगा, फोर का डिवाइड इसमें लगाएंगे तो वाई आ जाएगा। This is the solution of this question. Okay, it is enough for today students. Okay, I will provide the next video very soon. Bye bye.